नमस्कार दोस्तों मैं सुजीद कुमार सिंग, Advanced Excel Training Center IPT Excel School से आपका स्वाधत करता हूँ हमारी इस वीडियो डिटिटोरियल में जहां हम सीखते हैं Complete Advanced Excel दोस्तों आज के हमारी इस वीडियो में हम बात करना जा रहे हमारे एक व्यूवर Mr. Binoj Sarma के बारे में मिश्टर बिनों सिर्मार ने मेरे वीडियो पे कमेंट किया है कि कोई ऐसा formula होता जिसमें 100 sale में amount हो उसे approximately amount चाहिए 1,00,00 रुपे तो कैसी होनी चाहिए मतलब इनका कहने के मतलब जहां तिक मैं समझ पाया हूँ यह है कि इनके पास already कोई amount डला होगा है यहां पी उनको डालना है दोनों कैसी में फॉस्वर है जिसमें 15 यहां पे डाल देता हूँ और मैं चाहता हूँ यहां मैं इसको पेज़ कर देता हूँ और यहां मैं सबका sum निकालता हूँ sum यहां पे पैसर पंचान मिले sum होना चाहिए था यहां पे 10,000 यहां पे यहां पे यहां पे यहां पे करना चाहता हूँ कि इन सबों में ऐसी amount डालना चाहता हूँ जिसका sum 10,000 आना चाहिए तो इसको कैसे करेंगे चलिए मैं विनोह समा की question का answer कर रहा हूँ उससे पहले मैं आपर वह से request करूँ कि प्लीज अगर आप लोग मेरी चैनल पर फॉस्ट रिमाया है तो प्लीज मेरी चैनल को subscribe कर ले क्योंकि मैं डेली बिस में 20-25 वीडियोज अपलोड करता हूँ और इसमें mostly वीडियोज होते हैं मेरी live classes के जी हम मैं online remote sharing system से live classes देता हूँ कैसे दता हूँ इसकी वीडियोज देखिए मेरी चैनल पर बहुत सारे बड़े होंगे जिसमें बच्चे आते हैं अपने cell phone से अपने tablet से join करते हैं मेरे साथ direct और मेरे साथ पढ़ते हैं जोड़ी नहीं कि आप पूरी syllabus को लें आप अपनी साथ से दस भी topic भी select कर सकते हैं hourly भी select कर सकते हैं जैसा आप चाहेंगे हम ऐसा यह आपको training दे रहेंगे तो चलिए start करते हैं तो अब basically इनका question का solution का solution है solver जी हां लेकिन solver direct आपके system में नहीं होता है उसके लिए file या office बटन पर जाना होगा excel option पर जाना होगा और add-ins पर जाना होगा excel add-ins and go और यहां solver प्रेटिक मारके ok करना फिर data में insert या data दुरमस किजी एक में आएगा डेटा में वार में देखिए यहां solver आ जाएगा उससे पहले आपको जहां पर 10,000 के amount मुझे चाहिए वहां पर sum का formula लगाना होगा value हो या नहों sum का formula होना चाहिए बगए sum का formula नहीं चलेगा sum का formula हम नहीं यहां पर लगाया और उसके बाद उसके करसर रखके solver पर गया यहां पर b1 divided by default आ गया आप इसको change भी कर सकते हो maximum minimum यहां पर जैसे maximum तो maximum 10,000 होना चाहिए minimum चलेगा 10,000 या exact 10,000 होना चाहिए उसके बाद आपको change कहां करना है उस area को select कर मुझे एक 15 तक चाहिए मैंने select कर दिया उसके बाद यहां पर आपको क्या करना है यहां पर add करना है मैं को condition लगाना है कि decimal में नहीं होना चाहिए 1000 से जादा नहीं होना चाहिए ऐसे conditions लगाने है तो one by one यहां conditions आप लगा सकते तो इसे मैंने बोला कि exact value होना चाहिए तो मैंने यहां पर कर दिया int बतों कि integer decimal नहीं होना चाहिए यहां पर क्लिक करूंगा यहां पर numbers आपके सामने हैं अब आपको रखना है यहां पर आपको एडिस्ट और original value करनी है यहां पर कुछ और करना है ठीक है यहां पर scenario पर जाना है तो कर सकते हैं यहां पर आपके कर देता हूं तो हमारा fix हो जाए तो यह विनो सर्मा जी की question का answer है विनो सर्मा जी मैं आपको thanks करना चाहूंगा क्योंकि आपने मेरे वीडियो पर comment किया और मुझसे कुछ सवाल पूछा इस तरह से मेरे वीडियो देखते रही है मुझसे सवाल पूछते रही है या आप भी मेरी live classes भी join कर सकते हैं अगर आप pay करके पढ़ना चाहते हैं live classes भी join कर सकते हैं online live interactive one-to-one या भी मेरी pain drive को purchase कर सकते हैं दोनों के लिए आप मेरी website ipt india.com को visit कीजिए thanks for watching this video have a nice day